प्रवेश्वसी की नाम में मैं आप सभों का आज रहवार की सुभा के सराधना में मैं स्वागत करता हूं प्राथने के तन Youth and Kids Sunday Special Worship Service में प्रवेश्वसी की नाम में आपका स्वागत करता हूं और मैं विश्वास करता हूँ कि आज हमारे जवानों ने और हमारे बच्चों ने जो भी गीत गाए जो आपने बाइबिल पद सुने और जो आपने स्पेशल सौंग सुने जो प्रेजिन वर्शिप में आप उनके साथ शामिल हुए मैं उम्मीद करता हूँ कि उन सब बातों क ने चरणा दमावरा आधर ओर महिमा सिर्फ परमेश्वार को मिले और मैंमीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा आपको आनन्द मिला होगा जरूरर से आप इन तमाम बच्चों के लिए जवानों बिश्वास के लिए प्रार्थनra करते रहें इस विंआ करते के रह आपने वचन हमको दिया है, हमारे हाथों में धिया है प्रुबू जी, एक आशीष के रूप में दिया है प्रुबू, और आप बार बार पिता फरमेश्जर अपने वचन के जरीये से हमसे बातचीत करते हैं, सो पजुतरात्मा आप से बिंती करते हैं, आप आएं और अपने लोगों से बात चीत करें, बोलने वाला मैं नहीं, बोलने वाले आप होईएगा, और पजुतरात्मा आज हमें से हर एक की जरूरत के मताबिक आपकी आवाज हम तक पहुंचने पाए, इस समय को आपके हाथों में सौपते हुए, फ्रारतना प्रव येश्व मसी के समर्थी नाम से मांगते हैं, आमेन, आज से पांच सब्ताफ पूर्व विश्वासी हम लोगों ने एक बाइबल अध्यान के करम को आरम किया था, और उस बाइबल अध्यान का जो शीर्शक है, वो है, परमेश्वर के ह मात को थामे रहना, we started a Bible study series about five weeks back and it is entitled How to Hold God's Hand and today we are going to proceed and move into part five of this Bible study and it is entitled How to Hold God's Hand when life is good. जब सब ठीक चल रहा हो, जब जीवन अच्छा चल रहा हो, जब जीवन में बहुत सफलता हो, जब जेब में पैसे हो, जब अच्छी सेहत हो, जब परिवार में सुख और सम्रिदी हो, जब सब ठीक चल रहा हो, ऐसी परसिती में परमेश्वर के हाथ को कैसे थामे रहें और क्यों थांबे रहे हैं? There are a few very important things with which I want to begin today's seven. Why is it important to hold God's hand? परमेशोर के हाथ को थांबे रहना क्यों जरूरी है? Because when you hold someone's hands, you can't walk ahead of that person. जब आप किसी का हाथ थांब के चलते हैं तो आप उस विक्ती से आगे चलके नहीं जा सकते हैं. Neither can you walk behind that person. ना आप उस विक्ती के पीछे पीछे चल सकते हैं जब आप उसका हाथ थांबे हैं. Neither can you walk away from that person if you are holding hands. और यदि आप किसी का हाथ थांबे हुए हैं तो आप चल करके उससे बहुत अधिक दूर भी नहीं जा सकते हैं. When you hold someone's hands, you remain in his or her presence for an extended period of time. जब आप किसी का हाथ थांबे रहते हैं तो आप उस व्यक्ती का, उस पुरुष का, उस महिला का, उस व्यक्ती की उपस्तिती में, उसकी हुजूरी में, उसकी presence में आप बने रहते हैं. Holding hands is an expression of love, togetherness, and fellowship. हाथ थांबना, प्रेम का, संगती का, साथ का, मित्रता का परिचायक है. People hold each other's hands. लोग एक दूसरे का हाथ थांबते हैं. बाप मा बच्चों का हाथ थांबते हैं. बच्चे माता पिता का हाथ थांबे रहते हैं. पती पत्नी आपस में दूसरे का हाथ थांबे रहते हैं. मित्र आपस में दूसरे का हाथ थांबे रहते हैं. और इन सब बातों में, लोग अपने प्रेम को, अपने साथ को, अपने अपनी उपस्तिती को, एक दूसरे के साथ दर्ज करते हैं. Holding hands is also a way of saying that I feel confident and safe in your presence. हाथ थांबने से हम ये भी बताते हैं, कि आपके रहते, आपका हाथ थांबे हुए, आपकी हुजूरी में, आपकी presence में, मुझे आश्वासन मिलता है, मुझे सुरक्षा का एहसास होता है. When you hold someone's hands, you say to that person, don't worry, I am here with you. जब आप किसी का हाथ थांबते हैं, तो आप उससे ये कहते हैं, घवराओ मत, चिंता मत करो, मैं हूँ तुम्हारे साथ. Holding God's hands is having a first-hand experience of knowing Him and enjoying His presence and doing life with Him. परमेश्वर के हाथ को थांबे रहने का मतलब ये है, कि हमारा अपना व्यतिगत, परमेश्वर के साथ एक व्यतिगत संबन है, हाथ हमने कमता हम उसको जानते हैं, उसकी उपस्तिती में रहते हैं और जीवन हम उसके साथ-साथ जी रहे हैं. When we hold God's hands, we realize that people in this world may leave us and go away from us. They may either leave us by themselves or they may be taken away for different reasons. But God will never, ever leave us and we are safe in His presence. जब हम परमेश्वर के हाथ को थांबे रहते हैं, तो हमें इस बात का एहसास होता है कि संसार के लोग हमें छोड़के चले जाएंगे. या तो वो हमें अपने आप छोड़के चले जाएंगे. या हमें उनसे अलग कर दिया जाएगा, अलग-अलग कारणों से. लेकिन परमेश्वर है, जो हमें कभी नहीं छोड़ेगा, जो हमसे कभी अलग नहीं होगा, जो हमको कभी नहीं त्यागेगा. My dear friends, why are we doing this series with you? हम आपके साथ मिल करके, इस Bible अध्यन के करम को क्यों कर रहे हैं? Because we love you. प्रातने के तन फैमिली, I love you. And I want you to know that God also loves you. प्रातने के तन के परिवार से जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, मैं आप सब से कहना चाहता हूं, कि मैं आप से प्यार करता हूं. परमेश्वर आप से प्यार करता है. We want you to realize that your relationship with God is not just religious or ceremonious or fancy to understand and experience that your relationship with God is deeply, purely, intimate and a one-on-one person relationship with God. हम आप चाहते हैं कि परमेश्वर का आप के साथ जो सम्बंध है, वो केवल बहारी या सतही या दिखावे वाला सम्बंध नहीं है. लेकिन परमेश्वर के साथ जो आपका सम्बंध है, वो बहुत ही गहरा और पवित्र और आंतरिक व्यक्तिगत घनिष्टता का एक सम्बंध है. So as I told you that we are in part 5 of this beautiful Bible study series and today we are going to look at how to hold God's hands when life is good. जब सब ठीक चल रहा हो, तब ही परमेश्वर के हाथ को कैसे और क्यों हम थमे रहें. We aren't going through tough times all the time my dear people. For many, very often life is very good. We find ourselves cruising along, moving along, successful, happy and we wish that this success and these good times last forever. विश्वासियों हम हमेशा जीवन में एक कठेन और खराब समय का सामना नहीं करते हैं. बहुत आजीवन में बहुत आनंद भी होता है, बहुत खुशी होती है, बहुत संतुष्टी होती है, बहुत सफलता होती है और ऐसे लगता है कि जीवन बहुत ही सुखद और सौहार्द के साथ आगे बढ़ रहा है. और हम ऐसी कामना करते हैं कि काश हमारा ये समय हमेशा योहीं बना रहे. हम अपनी आशिशों को देखते हैं, उनको गिनते हैं और परमेश्वर को उन सब बातों के लिए हम धन्यवाद देते हैं. जब सब कुछ ठीक चल रहा हो, हमको ये समझना जरूरी है कि तब भी, और ऐसे में भी, सफलता में भी, अच्छे दिनों में भी, हम परमेश्वर के हाथ को कैसे थामी रहे? और क्यों हम थामे रहे? जब कोई मुसीबत ना हो, जब कोई संघर्ष ना हो, जब कोई चुनौती ना हो, जब कोई तकलीफ ना हो, ऐसी परिस्थिती में भी, हम परमेश्वर के हाथ को जब थामे रहते हैं, तो कैसा हमको महसूस होता है? How do we feel when we continue to hold God's hand, even in that successful situation? Will we still yearn His presence and seek His face? क्या ऐसी सफल परिस्थितियों में भी या अच्छे दिनों में भी हम परमेश्वर के हाथ को थामे रहेंगे? जब सब ठीक चल रहा हो, क्या तब ही हम परमेश्वर के भै में और परमेश्वर के अनुग्रह में और उसके उपस्तिती में जीवन जीना चाहेंगे? क्या उसके अनुसार हम अपना जीवन यापन करना चाहें after all what is the first commandment love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength love the Lord your God with everything that you have and that you are परवेश्व दौरत दी गई जो प्रथा महानतम आज्या है वो क्या है तौ प्रवेश्व से अपने सारे हिदे और अपने सारे मन और अपनी सारी बुद्धी और अपनी सारी शक्ती से अर्थात जो कुछ तेरे पास है और जो कुछ तू है उस सब कुछ से परवेश्वर से तौ प्रेम कर मैंदे पीपल, let me take you back to this person in the Bible who gives us an idea of what life needs to be a heart needs to be when life is going great मैं आपको एक Bible के ऐसे किरदार की ओर एक ऐसे व्यक्ती की ओर जाना चाहता हूँ जिसके जीवन से हम सीखना चाहते है जब सब कुछ अच्छा चल रहा हो जब सब कुछ भला चल रहा हो ऐसी परिस्ति में भी हम परमेश्वर के हाथ को कैसे थामे रहे and I'm talking about King David the Psalmist, the Musician, the Instrumentalist, the Prophet and the King राजय दावरा जो भजनकार था, गीतकार था, संगीतकार था, शूरवीर था, भाष्टक्ता था और एक राजा था और एक राजा था Would you please turn with me into Psalm 116 भजन 116 की ओर मैं कुछ समय के लिए आपका ध्यान खींचना चाहता हूं and David in Psalm 116 says this Lord, what should I render to you for all your benefits to me हे परमेश्वर मैं आपकी तमाम भलाईयों के प्रती मैं आपको क्या दो My dear people, this is a worship question signifying a heart full of gratitude and thankfulness मेरे प्यारे भाईयों बेहनों ये प्रशन एक अराधना से, एक धन्यवाद से और एक कृतग्यता से भरा हुआ प्रशन है और एक धन्यवादी हिर्दे को प्रगट करता है हे परमेश्वर मैं तेरी भालाईयों के प्रती तुझे क्या दो जब सब ठीक हो जाएगा तब मैं परमेश्वर की प्रती की धन्यवादी हूँगा और उसकी तमाँ भालाईयों के लिए मैं उसको धन्यवाद देता रहूंगा प्रशनी उठता है जब परमेश्वर हमारी इस प्रता को सुन करें हमें तमाँ प्रकार से नजात देता है तमाम परिशानियों से हमको अज़ाद कर देता है कि अपने इन वाइदों को याद करते हुए अपने जीवन को नए सिरे से जीना शुरू करते हैं ताकि परमेश और किनेमिक एक बैतर गवाही बन सके अपने आपने लिए उत्तर दे कि जाकि परमेश और कि अपने वाइदों को पूरा करते हैं या नहीं करते है आयम भजान 116 में चलें और देखें कि भजान का लेकने वाला हमसे क्या कह रहा है अवो क्या सोच रहा है Let's go to Psalm 116 Let's see what the Psalmist is saying and what is he thinking Psalm 116 verse 1 I love the Lord because He has heard my voice and my pleas for mercy Because He has inclined His ear to me Therefore I will call on Him as long as I live Then I called on the name of the Lord O Lord I pray deliver my soul Gracious is the Lord and righteous our God is merciful The Lord preserves the simple When I was brought low He saved me Return O my soul to your rest For the Lord has dealt bountifully with you For you have delivered my soul from death David is making that claim That's His testimony That's His witness and that is His experience God for you have delivered my soul from death My eyes from tears And my feet from stumbling I believed when I spoke I am greatly afflicted I said in my alarm All mankind are liars I was troubled I was devastated I was doubting And in this situation I mistrusted people And I said in my alarm I was alarmed I was troubled In my alarm I said All mankind Are liars I am Lord because you have delivered me what should I render to you and that's what David says in verse number 12 what should I render what should I do and David says the following things let's look at these three or four things quickly David does what he says in verse 9 I will walk before the Lord in the land of the living मैं जीवतों के बीच में यहोवा के निमित चलता रहूंगा अर्थाक लोग मुझे देखेंगे परमेश और यहोवा की महिमा करेंगे लोग मुझे देखेंगे और मेरे जीवन में परमेश और यहोवा के प्रती एक धन्यवाद और कृतक जिता के भाव को देखेंगे लोग मुझे चलता फिरता देखेंगे और मेरे जीवन के द्वारा परमेश और को आश महिमा मिलेगी और लोगों को आशीश मिलेगी verse 13 I will life up the cup of salvation and call on the name of the Lord मैं उद्धार का कटोरा उठा कर यहोवा से प्रातना करूँगा verse 14 I will pay my vows to the Lord in the presence of all His people मैं यहोवा के लिए की हुई मनतों को सब लोगों के समक्ष पूरा करूँगा दावद कहरा है वो मनते जो मैंने बंद कोटरी में मांगी थी जब परमेशर से मैंने प्रातना की थी उस अकेलेपन में उस अलगाओ की स्थिती में और परमेशर मेरे अकेलेपन की उस प्रातना को सुन लिया और आज मेरा दिल धन्यवाद से भरा है तो जो परमेश्व ने मेरे अकेले में किया मैं सब के सामने अपने धन्यवाद को प्रगट करूँगा मैं धन्यवाद की बली चढ़ाऊंगा और यहोवा को पुकारूँगा मेरे प्यारे भाईयों बेहनों दाउद एक ऐसा जन है जिसने जीवन के अलग अलग शणों में परमेश्व के सामर्थी हाथ को दिखा है और वो जानता है कि जब कठनाईया हो तब परमेश्व की नजदीकी में कैसे हम बने रहे और जब जीवन के दिन बदल जाएं और अच्छे हो जाएं तब भी परमेश्व के नजदीक हम कैसे बने रहे उसके हाथ को हम कैसे थामे रहे मैं भजन 118 के कुछ पदों की और आपका ध्यान कीचना चाहता हूं मैं चाहता हूं कि हम लोग मिल करके इन पदों का अध्यन करें और देखें सीखें कि परमेश्व हमारे जीवनों से क्या चाहता है बजन 118 और उसका पांच मापत साम 118 और वर्स 5 and this is what God's word says out of my distress I called on the Lord what happened then and the Lord answered me and then and he set me free मैंने सकेती में परमेश्व को पोकारा और उसने मेरी सुन ली और मुझे चौड़े स्थान में उसने पहुचाया वर्स 6 the Lord is on my side I will not fear what can man do to me यहोवा मेरी ओर है मैं न डरूंगा मनुष्य मेरा क्या कर सकता है जब परमेश्वर आपकी ओर है जब उसका सामर्थ आपके साथ है जब उसकी उपस्थती आपके साथ है आपको भैभीत होने की घवराने की अकेलापन महसूस करने की कोई आउशक्ता नहीं है जब परमेश्वर आपकी ओर है मढडरियेगा मनुष्य आपका कुछ नहीं कर सकते यहोवा की शरण लेनी मनुष्यों पर अपने पद पर अपने पैसे पर अपने गुरूर पर अपने संपर्थ पर अपने अपनी कौलिफिकेशन पर भरोसा करने से उत्तम है पहतर है वो मनुष्यों पर भरोसा करके देख चुका था दाओद की मनुश्यों पर भरोसा करना व्यारत है He knew by experience, David, that trusting in men is a futile effort. People will come and go. Circumstances will change. But if there is one thing that's unchanging, like a rock and will remain, that's God. And he says, it is better to take refuge in the Lord than to trust in men. Verse 17, I shall not die, but I shall live and recount the deeds of the Lord. केता है, मैं ना मरूंगा पर जीवित रहूंगा और परमेश्वर के बड़े कामों की मैं चर्चा करता रहूंगा. As long as you live, keep talking about the goodness and the graciousness of God. दाओद केता है, जब मैं कबर में चला जाओंगा, तब मिरे लहू से क्याला. What is a dead body going to be good of? You can talk about God, His grace, His mercy, only as long as you live. And that's what he says, I shall not die, but I shall live and recount the deeds of the Lord. Verse 24, and this verse 24 is now so popular, it has become into a chorus. People sing it in the times of difficulty, in the times of devastation and destruction and loneliness. And when they think that everybody else has left them, this is the chorus people sing. And they enjoy it, gives them so much motivation, gives them so much assurance. And David says, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. So when everything is going well, and when everything is going as per our plan, what do we do? Four or five things, very quickly and we will close for a drill. Number one, number one, I will live for God's pleasure. When everything is going well, I will live for God's pleasure. Look at Psalm 116 and verse 9. Bajan 119 और उसका नौवा पद मेरे साथ दिके. Verse 9, David says, I will walk before the Lord in the land of the living. कहता है, मैं जीवत रहते हुए, यहोवा अपने यहोवा के सामने जान कर नित चलता रहूँगा. मैं इस संसार में रहते हुए, जीवान इस प्रकार से जीऊँगा, कि मानो यहोवा परमेश्वर के सामने मैं जी रहा हूँ. In this world, I will walk before the Lord in a way as if He is watching me. He is looking at me. And in the Bible, I will walk implies I will live. Bible में, जहां के लिखा है, चाल के बारे में, चाल चलन के बारे में, वहाँ पर असल में जीवन शैली, और दिदिन चर्या, और आदतों का वहाँ पर सिकर है. So, what is David saying? When everything is going well, I will live for God's pleasure. जब सब ठीक चल रहा हो, मैं परमेश्वर की महिमा के लिए और उसके आनंद के लिए जीऊंगा. My dear people, listen carefully. The first thing, this is about focus. यह यहोवा की और अपना ध्यान रखने वाली बात है. प्रशनी यह है कि जब परमेश्वर मुझे सफल करेगा, तब मेरा ध्यान कहा होगा. जब आप सफल हो जाएंगे जब आप स्वस्थ हो जाएंगे जब बिमारी दूर हो जाएंगी जब नौकरी मिल जाएंगी जब पैसे आ जाएंगे जब बच्चे सितल हो जाएंगे जब सब ठीक हो जाएगा जब जगडे खतम हो जाएंगे जब बिमारी टल जाएगी, जब हम पहाड को पार कर लेंगे, अर्था जब हम सफल हो जाएगे, तब हमारा ध्यान कहा होगा, मेरे मित्रों की ओर, मेरे पैसे की ओर, मेरे पद की ओर, किसी संस्था की ओर, किसी अधिकारी की ओर, अपनी सफलता की ओर, अपने प्रभाव की ओर ये परमेशर यहुवद्धुर आपने रुखवा किऊ। लेएई हना फोक्ष वाल पनाण देडिक। लेएई बलाद गेएगेगे विफछेगे विए गिएगे अजिकाट सक्केट इस लेइए अजिए हना लिए इसबान लिएवर्ट ग्रीटिस। or is my focus going to be on God David says my eyes will be on God non-stop your eyes my eyes need to be on God non-stop even when times are good and successful and everything is fine David says I will continue to be a God pleaser मैं जीवन के हर परस्तिती में यहां तक इस सफलताओं के मद्धी में भी परमेश्वर को आनन्दित करने वाला व्यक्ती बनना चाहता हूं हम बहुत भूल जाते हैं जब परिशान होते हैं परमेश्वर याद आता है जब सब ठीक हो जाता है परमेश्वर को भूल जाते है दाउट कहरा है मैं सब ठीक होने की बावजूद परमेश्वर को आनन्दित और खुश करने वाला व्यक्ती बनोगा सच बातों ये है सब कुछ ठीक इसी लिए है क्योंकि परमेश्वर आपके साथ है और आपका ध्यान उसकी और है अपना ध्यान उसकी और से हटाएंगे और आप अपने जीवन में तमाम प्रकार के गिराओं को और असफलताओं को देखेंगे बजन 121 दाओद कहता है मैं अपनी आखे यहोवा की और उठाओंगा पर्वतों की और पर्वत जहां परमेश्वर यहोवा की उपस्ति विद्धिमान है विराजमान है I will lift up my eyes to the hills hills implies the presence and the place of God God will always remain my focus and if you if you look into the Old Testament you will find every single character in the Bible at a given point of time when they were desperate or when they were successful their eyes remained fixed on God and that's what David says he will do that's what we need to do when we are going through the good cruising days of our life David says I will continue to live in a way that gives God all the pleasure मैं परमेश्वर यहोवा को आनन देत और खुश करने वाला जीवन जीवन जीऊंगा number two number two I will maintain a habit of praise or worship I will maintain a habit of praise and worship मैं अपने जीवन में आराधना और स्तुती को जीवन का हिस्सा बना लो habit आदत मौके मौके वाली बात नहीं आदत वाली बात I will make praise and worship a habit now many a times my dear people would think that praise and worship simply implies singing of a few songs well no praise and worship is a life attitude एक जीवन की शेली है एक जीवन का तरीका है गीतों के द्वारा स्तूती और अराधना करना स्तूती अराधना करने के कई तरीकों में से एक तरीका है द्वाराधना अराधना और स्तूती को अपने जीवन की आदत बना लूगा अर्थात परिस्थिती चाहे जैसी हो मैं अराधना और स्तूती करता रहूंगा तेरवा पद देखेगा बजन 116 और उसका तेरा साम 116 verse 13 says I will lift up the cup of salvation and I will call on the name of the Lord तेरे पद में लिखा हुआ है मैं उद्धार का कट्वरा उठाकर यहोवा से प्रार्थना करूंगा listen carefully this is about credit this is about giving God all the credit when we praise and we worship we are lifting the name of Jesus we are giving God the credit of everything that we are and everything that we have so David says I will maintain a habit of praise it is about credit it's about credit मैं सारा श्रे परमेश्वर का दूंगा I will give God the entire credit of every success that I have achieved मैं कहूंगा कि यदि परमेश्वर यहोवा मेरे साथ नहोता तो जो कुछ मैं कर पाता हूँ या जो कुछ मेरे पास है वो कुछ नहोता I will give God the credit and I will say if it weren't for God I wouldn't be here if it weren't for God I wouldn't be successful if it weren't for God I wouldn't be alive today I will give God all the credit it says I will maintain a habit of praise and worship a righteous man a holy man a pure man a God-fearing man gives to God the credit of everything that he has and he has worked for and accomplished many times we have this whole this whole thought process in our minds and our hearts I have achieved it I have done it I am self-made I have worked hard my skill my capability my hard work my idea my thought well yes it is yours but the question is who enabled you to do it who gave you the mind to get the right ideas who gave you the hands to do the right thing who gave you the heart to have the right feelings who gave you a healthy body to do the work that you've done who has given you the ability to be able who has given you the ability to accomplish it's God so my dear man my dear husband my dear son my dear grandfather my dear my dear uncle the men listen carefully give God the credit of the success that you have of the money that you're earning the position in the company the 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 impression that you have in the society give God the credit parmishwar I will make praise and worship a habit in my life give God the credit you know what when you when you start giving God the credit people will start saying all sorts of things they'll say oh man you earned it you worked you worked very hard for it you've invested years and years of hard work into this company it's your credit you worked hard for it so take it take it glory yourself lift yourself and even in the midst of such suggestions my dear people my dear men my dear women successful ladies working ladies how home makers listen give God the credit of all the success God gets the entire credit should be the motto of your life आपके जीवन का जो धे है जो जो आपके जीवन का लक्ष है वो यह होना चाहिए कि मेरे जीवन की सारी सफलता का श्रे मैं सिर्फ औसिर्फ परमेश्वर यहोवा को तो I will give God the credit I will give God the entire credit the undivided the undeterred credit goes to God he must increase and I must decrease वो बढ़ता चला जाए और मैं घड़ता चला जाओ number three what else is David saying he will do when everything is going well जब सब कुछ ठीक चल रहा हो और क्या कुछ दाओद करने की बात करता है number three I will keep my promises that I made in my desperate times I will keep my promises that I made in my desperate times जब मैं बहुत निराश था जब मैं बहुत परिशान था जब मैं नीचे था जब मैं हताश था जब मैं उदास था जब मैं अकेला था desperate times अएसे मौकों पर जो वायदे आपने पर मेश्राज़ रकिए उनको याद रखिये है उनको याद रखिये है बूर मच चाहिए है बजन 23 में क्या लेका है जब मैं घोर अंदकार से भरी हुई तराई में से होके चलूँगा तो अभी हानी से न डरूँगा क्योंकि तू मेरे साथ है तेरे सोटे तेरी लाटी से मुझे शान्ती मिलती है लेकिन आपको मालूम है घोर अंदकार से भरी हुई तराई में से आप निकल के पार चले जाएंगे तब रोशनी में चले जाएंगे तब परवत के अनभाव मिलेंगे तब अच्छे अनभाव मिलेंगे तब सफलता के अनभाव मिलेंगे दाउद कह रहा है ऐसे अनभाव में होते हुए मैं पीछे मौत के अंदकार से भरी हुई तराई के अनभाव को और उस दौरान परमेशर चे किये हुए वाइदों को नई भूलेगा I will not forget the promises I made to God when I was desperate My dear people, we make many promises But then we forget the promises once the valley experience is over जब तराई कानभाव खतम होता है हम परमेशर से किये हुए वाइदों को भूल जाते है Remember that you told God that you will be available Remember that you said that you will be helpful and that you will serve God and His house and His people Remember that you promised to be always truthful and honest These are promises we make to God in desperate times यार रखियेगा जब आप परिशान थे तो आपने परमेशर से वाइदा किया ता प्रभू इस बार बचा लिजिए अब मैं आपकी सेवा करूंगा मैं समय निकालूंगा मैं महनत करूंगा मैं इमानदार रहूंगा मैं वफदार रहूंगा मैं आपसे प्रेम करूंगा मैं लोगों की सहायता करूंगा ये वाइदे हैं जो आपने किये हैं लेकिन बहुदा जब कष्ट के समय खतम होते हैं जब हताशान राशा के समय समापत होते हैं जब सब अच्छा हो जाता है हम अपने वाइदों को भूल जाते हैं हन्ना ने गूली थी And I did not forget the promise she made to God And she said If you bless me with a son I will bring him back into your house to be your servant उसने कहा था यज़ी तु मुझे पुत्र की आशिश देगा तो मैं अपने पुत्र को तेरे भावन की सेवा के लिए समर्पित कर दूँगी और एक समय आया जब परमेश्वर ने उसके आसुओं को देखा और उसकी प्रार्था को सुना और उसको पुत्र की आशिश दी और हन्ना ने अपने किये हुए वाइदे को निभाया लिसन डोंट वी वांट तो प्रामिस कीपिंग गॉद डोंट वी वांट तो फुल्फिल आस अपने वाइदों को पूरा करे लेकिन हमारा क्या जब हम परमेश्वर से वाइदे करते हैं क्या उसको पूरे करने की जिम्मेदारी हमारी नहीं है डाउद कहता है मैं तमाम परिशानियों के दौर में से गुजरते हुए परमेश्वर को किये हुए वाइदों को हमेशा याद रखूँगा वर्स फोर्टीन मैं यहोवा के लिए अपनी मनते सभों की दृष्टी में प्रगट रूप में उसकी सारी प्रजा के सामने पूरी करूँगा राओद कहरा है मैं अपनी सारी मनतों को पूरा करूँगा चुपचाप से अकेले में नहीं सारी प्रजा के सामने I will fulfill my vows that I made to God not in a place of corner or secrecy but I will fulfill my promises in the midst of all people मैं लोगों के सामने अपने वाइदों को पूरा करूँगा and this is about gratitude this is about gratitude so we've seen something about focus then we saw something about credit and now this is about gratitude ये धन्यवादी होने वाली बात है मैं सब को बताऊंगा कि जब मैं मुसीबत में था और मैंने अकेले में यहोवा को पुकारा उसने मेरी सुन ली और अब मैं सब के सामने यहोवा की प्रतिष्ठा बढ़ाऊंगा मैं यहोवा की प्रतिष्ठा बढ़ाऊंगा मैं उसको इज़द दूंगा और अपने किये हुए सारे वायदों को और उन मननतों को जिनको मैंने मारा रद उनको मैं पूरा करूंगा मैं धन्यवादी होंगा मैं धन्यवादी होंगा यदए कियेगा A man who shows gratitude shows greatness एक व्यक्ति जो धन्यवादी हो ना जानता है वो महान व्यक्ति and when you learn to be thankful when you learn to be a man and a person of gratitude you will show to your subordinates to your colleagues to your younger ones in the family and outside the family that you appreciate hard work that you appreciate favor and that you have a heart of thanksgiving जब आप धन्यवादी होना सीखेंगे और धन्यवादी पन आपकी जीवन में दिखेगा तो आपके साथ के लोग और आपसे नीचे आपके बच्चे आपके परिवार में परिवार के बहार लोग देखेंगे और जानेंगे और इस बात को समझेंगे कि आप धन्यवादी होना जानते हैं आप मेहनत को पहचानते हैं और धन्यवादेना जानते हैं नमबर फोर I will give till it hurts because God was there when it did hurt I will give till it hurts because God was there when it did hurt when God gave me everything he had I will give to God everything that I have and the truth is nothing that I have I have not received from God in fact everything that I have I have it from God so I am just basically giving it back to Him I am giving back to God what already belongs to God जो कुछ मेरे पास है सब परमेश्वर को दिया हुआ है तो जब मैं परमेश्वर को देता हूँ तो असल माइने में केवल उसको लोटा रहा हूँ जो उसका पहले से है मैं अपने भरसक अधिक से अधिक दूँगा क्योंकि यहोव परमेश्वर ने मेरे मुसीबत में मेरा साथ नहीं छोड़ा लोग साथ छोड़ देते हैं बदल जाते हैं पलट जाते हैं दूर हो जाते हैं आपका अनुभा होगा मेरा भी अनुभा है जब जरूरत रहती है वो साथ रहते हैं लेकिन जब हमें जरूरत होती है वो साथ छोड़ देते हैं जब हम परिशान होते हैं वो अलग हो जाते हैं जब हम अकेले में होते हैं वो अलग हो जाते हैं जब हम बेज़ती किस्थान में होते हैं वो अलग हो जाते हैं लेकिन दाउद कहे रहा है मेरा परमेश्वर यहोवा मेरे साथ साथ बना रहा है और इसलिए अब मैं भरसक अधिक से अधिक परमेश्वर यहोवा को दोंगा Look at verse 17. Psalm 116 verse 17. I will offer up the sacrifices of thanksgiving and call on the name of the Lord. Verse 17. में तुच को धन्निवाद बली चाहूंगा और यहोवा से प्रार्थना करूंगा This is about sacrifice. So about focus, about credit, about gratitude. Now this is about sacrifice. I will not only say thanks but I will give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. You are understanding what I am saying? Many times we only say thanks but to God I am saying I will give thanks. Give thanks. मैं धन्निवाद दूंगा कि वर शब्दों का नहीं यह थार्थना. I will give thanks. मैं यहोवा को ऐसा कुछ नहीं दे सकता जो पहले ही उसका नहीं हूँ. यहाँ तक कि जो कुछ मेरे पास है या जो कुछ मैं हूँ वो ही सब कुछ यहोवा परमेश्वर ही का है. So मैं यहोवा को दूंगा. I will give to God what already belongs to Him. Blessed are they who call on the name of the Lord. Even more blessed when life doesn't compel you to. जब जब जीवन आपको मजबूर नहीं करता परमेश्वर यहोवा को पकारने के लिए और आप तब भी उसको पकारते हैं. आप धन्ने हैं. वरना हम तो तब परमेश्वर यहोवा को पकारते हैं जब हम परेशान होते हैं. Our faith is tested in the storms and fire. Our love is tested in comfort and success. हमारे विश्वास की परक आंधी और दूफान में होती हैं. और हमारे प्रेम की परक हमारे सुख और हमारे आनन्द में होती हैं. जब हम सुख में हो और आनन्द में हो और तब ही यदि हम परमेश्वर को पकारें यह हमारे प्रेम का प्रगत्टी करने हैं. Will you really love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength as basically everything that you are and that you have, you will love the Lord and you will give thanks to the Lord. It's about giving. And the last thing, what else will I do? What else will I do when life is cruising along at a good speed? जब जीवन बहुत अच्छा चल रहा हो ऐसी परिस्थिती में मैं क्या करूँगा? And David says, I will prioritize his presence. I will prioritize his presence. This is about priority. यह प्रात्मिक्ता की बात है. दाउद कहता है, मैं परमेश्वर यहोवा की उपस्थिती को अपने जीवन की प्रात्मिक्ता बनाऊँगा. एक वर मैंने यहोवा से मांगा है और उसी के यत्म में लगा रहता हूँ कि जीवन मैं भर मैं परमेश्वर यहोवा के मंदिर में निवास करूँ और उसकी खुबसूर्ती को उसकी सुंदर्ता को मैं निहारता रहूँगा. परमेशर यहोवा की उपस्तिती को दाउद कहता है मैं अपने जीवन की प्राथ मिक्ता बनाऊंगा I will prioritize the presence of God What is David saying? David saying is to be in the presence of God will be my utmost priority मेरे जीवन का जो सबसे सर्वोत्तम उतेश है वो यह है परमेशर यहोवा मैं तेरी उपस्तिती में बना रहूंगा I will remain in your presence I will not draw away from your presence I will not go away from you I will not leave your hand but God even in the best days of my life I will continue to enjoy your presence and being in your presence will be my top priority आप की उपस्तिती में बने रहना मेरे जीवन की प्राथ मिक्ता होगी Luke chapter 10 and verse 38 from the story of Martha and Mary that's what we learned as she chose the better half and what was the better half? to be in the presence of Jesus प्राव येश्वमसी की पस्तिती में बने रहना sitting at the feet of Jesus standing at the tomb of Jesus being near to Him was her priority and she prioritized the presence of the Son of the Living God my dear friends this is where I want to conclude so what have we learned today? हमने क्या सीखा? I will live for God's pleasure that's about focus मैं यहोवा के लिए आनन से जीऊंगा और ये हमारे ध्यान की बात है कि हमारा ध्यान कहाँ है I will maintain a habit of praise and worship and that's about credit मैं सारा श्रे, सारा आदर, सारी इज़त परमेश्वर को दूँगा I will keep my promises that I made in desperate times अपने निराशा की अवस्ता में परमेश्वर से की हुए वाइदों को मैं कभी नहीं भूलूंगा that's about gratitude ये धन्यवाद की बात है I will give till it hurts because God was there when I was hurting जब मैं हताश और परिशान और चुटिल था परमेश्वर मेरे साथ था इसलिए मैं अधिक से अधिका भरसक उसको दूँगा and this is about sacrifice give till it hurts give till it hurts ये बलिदान की बात है and I will prioritize the presence of God मैं परमेश्वर यहोवा की उपस्तती में बना रहूंगा और उसकी उपस्तती में बने रहना मेरे जीवन की प्रात्मिक्ता होगी and this is about priority प्रात्मिक्ता की बात है my dear friends I wish you never have to see tough days or days of sickness or days of hardships I just hope that you will never have to see these kinds of days मैं उम्मीद करता हूँ कि आप कभी भी निराश और परशान और हताशा की दिनों को ना देके but the truth is that life isn't so good all the time and when it turn back to God it will definitely turn back on you लेकिन जीवन हमेशे एक जैसा नहीं होता हर दिन एक जैसा नहीं होता एक अंग्रेजी की कहावत है every day is not a Sunday हर दिन हमारा जीवन का अलग-अलग अनुभाव लेके आता है कभी हम खुश और आनंदित होते हैं कभी निराश होते हैं जब जीवन की परस्तितियों ने प्रभु येश्य मसी को नहीं छोड़ा तो हमें क्यों कर ऐसी उमीद है when God has saved when He has healed when He has brought you out of that barren land you can rest assured in the presence of God आप परमेश्वर की उपस्तिती में आनंद ले सकते हैं इस बात को जानते हुए और इस बात के आश्वासंग के साथ परमेश्वर ने आपको बचाया है उसने आपको शिफा दी है वो आपके साथ है वो आपको कभी नहीं छोड़ेगा keep holding on to the hand of God even in the best days of your life अपने जीवन के सरवाधिक उत्तम दिनों में भी परमेश्वर के हाथ को थामे रहेगे will we let gratitude wear off? क्या हम धन्यवादी पन को अपने जीवन से जाने देंगे? what will we render to God for all His benefits? परमेश्वर यहोवा के किये हुए कारों के प्रती हम क्या उसको दे सकते मेरी प्यारे भाईयों मेनों परमेश्वर के हाथ को थामे रहे that is your place of security that is your place of safety that is your place of assurance and God is faithful and He will never leave you वो आपको कभी भी और कभी भी नहीं छोड़ेगा परमेश्वर आपको बहुत बहुत आशिश्च दे May God bless you